तो बच्चो अब हम अपने क्लास 9 का मैट्स का फर्स चप्टर पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है नमबर सिस्टम बच्चों कि बहुत ही important चप्टर है और बहुत ही basic चप्टर है इस चप्टर में आप जो भी पढ़ेंगे वो आपकी पूरी math में बहुत-बहुत-बहुत important रहेगा और बहुत-जादा काम भी आएगा तो इस चप्टर को बहुत ही ध्यान से समझेगा बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा So students, let's start with our first chapter number system तो number system में बच्टर सबसे पहले हम चीज पढ़ेंगे वह है types of numbers बच्टर जो numbers होता है 1,2,3,4,5,6 उन numbers को हम बहुत तरीकित से divide कर सकते हैं यससे सबसे पहला division होता है सबसे basic division होता है natural number का natural number का natural number का natural number कौन से numbers होता है बच्टो 1,2,3,4,5,100,101 और आगे जाएं तो 200,1 और इसके भी आगे जाएं तो 3,5,2,3,5,3 और ऐसे करते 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 सारे number up to infinity यह सारे number 1 से start होने वाले number और 1 से आगे तक infinity तक सारे numbers जो है उन numbers के set को हम बोलते है natural numbers बैचो natural numbers को हम counting numbers भी बोलते है counting numbers भी बोलते है counting numbers क्यों बोलते है क्योंकि हम कोई भी चीज को count करते हैं तो हमेशा 1 से counting करते हैं 1,2,3,4,5,6 कुछ भी count करते हैं 1,2,3,4,5,6 ऐसी start करते हैं जैसे कि यहाँ पे इस photo में आपको बहुत सारी ships given है अब आपसे कहा जाते हैं इन ships को count करें कितनी ships है तो आप counting हमेशा 1 से start करेंगे 1,2,3,4,5,6 and so on तो इसी लिए इने बोला जाता है counting numbers क्योंकि यह 1 से start होते हैं अब to infinity जाता है यह natural number तो infinity तक जा सकते हैं ठीक है कोई fix तो है नहीं तो largest natural number infinity ही होगा अब अब अच्छो हम क्या करते हैं कि natural numbers को हम n से denote करते हैं n से ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि natural number n is a set of set of all the numbers starting from 1 तो यह हुआ हमारा natural number तो यह हुआ है यह पर n क्या है n है set of all the numbers from 1 to infinity इसके बाद में हम बात करते हैं whole number की natural number के बात बात आता है है whole number की बात जैसे natural number 1 से start होते हैं वैसे whole number बस 0 से start होते हैं मतलब की 0 1 2 3 4 and so on up to infinity ठीक है 0 बस include हो गया है natural number में तो वो whole number बन गया मतलब की whole number के set को हम w से represent करते हैं w से represent करते हैं इसका मतलब w is equal to क्या हो जाएगा 0 1 2 3 4 and so on 0 से लेके infinity तक के सारे numbers के set को हम whole number कहते हैं अगर यहां पर भी हम smallest और largest whole number की बात करें तो वो क्या क्या होंगे बचे smallest whole number क्या होगा देके 0 से क्योंकि whole number start होते हैं तो यहां पर smallest whole number होगा 0 largest whole number क्या होगा largest whole number होगा infinity अब natural number और whole number में difference क्या है बचे natural number हमेशा 1 से start होते हैं उसमें 0 नहीं होता है वहीं पर whole number जो है 0 से start होते हैं उसमें 0 होता है plus सारे natural number होता है बचे natural number और whole number के बार हर type का जो number पढ़ते हैं वो है integers अब integers क्या होते हैं देखें कोई भी number लीजे say हमने number लिया 5 अब इस 5 number क्या होगा आप एक minus n लगा दीजे तो क्या होगा minus 5 होगा मैं सब कोई और number लीजे जैसे कि लीजे आप 2 2 के आगे आप minus sign लगा दीजे तो यह गया minus 2 तो बचो जैसे की 1 2 3 4 5 6 यह numbers हैं अगर उन सभी numbers के आगे हम आप minus sign लगा दे तो वो negative number बन जाते क्या बन जाते है negative number बन जाते है तो यह बचो यह जो negative numbers का set है वो minus 1 से लेके minus 1 से लेके minus infinity तक होता है बनलब minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 ऐसे करते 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 infinity तक यह numbers होता है तो यह negative numbers का set होता है अगर negative numbers को और whole numbers को combine करके एक set बनाया जाए तो वो जो set बनता है उसे बोला जाता है integer बचो इसे हम denote करते हैं z से and here z is equal to minus 5 यहापर dot dot लगा देते हैं dot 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 minus 5 minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 यह तो होगे negative number अब फिर यहाँ से लिखते है whole number 1 0 1 2 3 4 5 and so on लब कि देखे यहां से आगे तक इस point से आगे तक यह तो सब हो गए negative numbers और इस point से आगे तक यह सारे numbers कौन से हो गए यह सारे number हो गए हमारे whole number whole numbers और इन दोनों के combined set को हम बोलते हैं integers अब फिर सेगर हम यहाँ पर smallest integer और largest integer की बात करें तो यहाँ पर smallest integer कौन सा होगा? minus infinity largest integer कौन सा होगा? positive infinity बच्च हम जानते ही है negative number में जैसे जैसे number की value बढ़ती जाती है वैसे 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 वो number और छोटा होता जाता है मतलब की minus 4 जो है minus 5 से बड़ा number है minus 1 जो है this is the greatest negative integer मतलब negative numbers में सबसे बड़ा number कौन सा है? minus 1 negative number में सबसे चोटा number कौन सा है? minus infinity whole number में सबसे बड़ा number कौन सा है? infinity और whole number में सबसे चोटा number कौन सा है? 0 तो I hope आपको अब ये सब कुछ clear हो गया होगा, ठीक है, अब एक बात है, यहाप एक बात और समझने की है, कोई number है, suppose 1 by 2, 1 divided by 2, ये number का आएगा, बचो ये number natural number में आएगा, whole number में आएगा, या integer में आएगा, कहां पे आएगा, बचो ये जो number है 1 by 2, वो इन तीनों में से कहीं है, 1 by 2, 1 by 3, 2 by 3, 100 by 99, minus 5 by 6, 5 by minus 6, इस टाइप की जो numbers है, उन सभी numbers को, हम P by Q की फॉर्म में लिख सकते हैं, बहुत अब numerator तो हो गया P, denominator हो गया Q, तो जो भी number P by Q की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं, उन numbers को बोला जाता है, rational number, rational number, so rational number is the set of all the numbers which can be represented in form of P by Q, Q is set of all the numbers which can be represented in form of P by Q, P by Q की form में बचों, किसी भी number को अगर हम लिख सकते हैं, तो वो एक rational number ही होता है, अब यहाँ पर ध्यान दने की चीज़ यह है, कि P और Q, यह जो P और यह जो Q हैं, वो दोनों क्या है, पर जो P एक अलग number है, Q एक अलग number है, जो P है, वो एक integer है, जो Q ह है, वो भी एक integer है, मतलब कि P की value माइनस infinity से positive infinity से कुछ भी हो सकती है, और वहीं पर Q की value भी माइनस infinity से plus infinity से कुछ भी हो सकती है, मगर यहाँ पर ध्यान दने की बात यह है कि Q की value बास 0 नहीं हो सकती है, Q की value 0 नहीं हो सकती है, बाकि माइनस infinity से infinity से कोई सा भी number हो सकती है, ज 1 by 2 में P क्या है, 1 है, Q क्या है, 2 है, P तो है 1, Q है 2, तो P क्या हुआ, एक integer है, Q क्या है, वो भी एक integer है, वैसे 1 by 3, यहां पर P क्या है, 1 है, Q क्या है, 3 है, 2 by 3 में भी यह हो रहा है, P क्या है, 2 है, Q क्या है, 3 है, वैसे अगर इस वाले में देखें, तो P क्या है यहाँ पर, minus 5 है, Q क्या है, Q क्या है, 6, 5 by minus 6 में देखें, तो यहाँ पर P तो आ गया 5, और Q आ गया, minus 6, तो यह सब क्या है, इस सारे rational number है, बस ध्यान देने के बात यहाँ पर यहाँ याद रखने के बात यहाँ कि Q की value कभी भ रख भी देते हैं, जैसे कि अगर हम कोई number लेते हैं, P by Q, यहाँ पर हम कहा देते हैं, कि P की value तो है 5, और Q की value है 0, इसका मतलब हमने कर दिया 5 by 0, अब जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बिल्कुल छोटे से तजब से पढ़ते आ रहे हैं, कि किसी भी number को हम 0 से divide नही नहीं कर सकते, this thing is not defined, not defined, इसी लिए हम कह रहे हैं, कि क्योंकि denominator में क्यों आ रहा है, तो Q की value 0 नहीं हो सकती है, उसके अलावा वो कोई भी integer हो सकती है, भले वो positive हो, भले वो negative हो, वैसे P की value भी positive हो सकती है, और वो negative हो सकती है, तो अब हो सकता है, ऐसा सोच रहा हूँ, कि भ यह क्या एक rational number है, बिल्कुल है, बस यहाँ पे P की value है 0, Q की value है 1, अब Q की value जब 1 होती है, तब उसको लिखते नहीं है, तो यहाँ पे सिर्फ 0 लिखा रहता है, वैसे ही 1 है, सिर्फ single 1 है, तो इसमें P की value तो होगी 1, Q की value क्या होगी, Q की value होगी 1, same here, 100 है, 100 में P की value तो ह है 100, P की value है 100, और Q की value क्या है यहाँ पे, 1 है, वैसे गर हम बात करें minus 10 की, तो minus 10 में क्या होगा, P की value है minus 10, Q की value है 1, 10 upon 1, which is written as minus 10 only, यहाँ पे हम minus, वहाँ पे denominator हम 1 नहीं लिखते हैं बार बार, तो बच्चों, यह जो भी नंबर सभी हमने पढ़े, यह चारो टाइप के जो नंबर हमने पढ़े हैं, उसके नदर में एक relation निकाल सकते हैं, देखे, natural number क्या है, 1 से start होके infinity से जाने वाले number है, whole number, सारे natural number है, plus 0 है, ठीक है, integers क्या है, integers सारे whole number है, plus सारे negative number है, ठीक है, और rational number क्या है, rational number बच्चों, सारे integer है, plus हर वो number जिसके denominator में 1 नहीं है, वो भी numbers है, तो हो सकता है, आपको यह सब समझ में आ गया है, चलिए एक question करते हैं, उसके आपको चीज़ें और ज़्यादा clear हो जाएंगी, देखे हमें एक question दे रखा है, state, weather, following numbers are natural number, whole number, integer, और rational number, हमें इसको देखके बताना है कि यह natural number है, whole number है, integer है, या rational number है, या यह सभी कुछ है, तो देखे, 5000, 5000 क्या है, यह natural number तो है, क्योंकि counting number है, आप कुछ भी count करेंगे, तो वो 5000 तो आपकी counting तो पहुंची जाती है, तो यह क्या होए, एक तरह के natural number तो होई गया, n, अब देखे, यह whole number है, क्या, देखे, whole number में उस सारे number साथ है, जो जा natural number में है, इसका मत इंटीजर के अंदर सारे whole number होते है, इसलिए यह Z, Z भी है, Z कौम, इंटीजर के लिए रिखते है, अभी क्या यह rational number है, देखे, इसके लिए इसको P by Q की form में होना चाहिए, यहाँ पर P की value है 5000, और Q की value क्या है, Q की value है 1, इसका मतलब यह एक rational number भी है, ठीक है, minus 399, minus 399, क्या यह एक natural number है, बचाओ, natural numbers are counting number और हम कभी भी negative में counting नहीं करते हैं, कभी हमें sheeps count करनी तो हम ऐसे count नहीं करेंगे, कि minus 1 sheep, minus 2 sheep, minus 3 sheep, हमेशा हम उन्हें 1, 2, 3, 4 से count करेंगे, इसका मतलब minus 399 natural number में नहीं आता, ठीक है, तो यह natural number तो नहीं है, तो अब क्या यह whole number है, बचाओ, यह whole number भी नहीं हो सकता, whole number भी हमने देखा था, हमेशा positive भी होता है, अब अगर हम देखें, integer है या नहीं है, तो यह एक negative number है, इसल 399 और Q की value हो गई, 1, इसलिए यह Q भी है, अब बात करतें, 1 by 2 की, तो 1 by 2 जो है, वो natural number तो हो ही नहीं सकता है, यह हम counting में कभी भी 1 by 2 तो लिखी नहीं, बोल ही नहीं सकते है, ठीक है, तो यह natural number तो नहीं हुआ, अब यह whole number भी नहीं होगा, तो और यह क्या हो सकता है, integer हो स इसका मतलब की यह एक integer भी नहीं है, पर क्या एक rational number है? बिलकुल है, क्योंकि इसे P by Q की form में लिखा जा सकता है, 0, 0 क्या एक natural number है? हमने देखा था है, 0 natural number नहीं होता है, whole number, क्या 0 एक whole number है? बिलकुल है, 0 एक whole number है, क्योंकि whole number जो है, वो 0 से ही start होते है, in fact, 0 is the smallest whole number, क्या 0 एक integer है, बिल्कुल है, क्यों है, क्योंकि whole number integer का ही part होते है, whole number जब हो integer का ही एक part होते है, अब क्या एक rational number है, बिल्कुल है, rational number भी है यह, फिर बात करते हैं, minus 100 upon minus 5 की, यह natural number हो नहीं सकता, whole number हो नहीं सकता, क्या यह integer हो सकता है, क्योंकि यह P by Q की form में है, तो यह integer तो नहीं है, ठीक है, क्या यह rational number है, बिल्कुल है, यह rational number तो है ही सही, अब यह fraction में थे, इस वज़े से यह integer नहीं हुए, पर यह fraction में थे, इसलिए, इसलिए rational number हो गए, तो इससे हमें conclusion निकाल सकते हैं, All the natural numbers are rational numbers, जितने भी natural numbers होते हैं, वो सारे national numbers होते हैं, वैसे ही, All the whole numbers, यहाँ पर whole numbers भी लिख देता हूँ मैं, All the whole numbers are also rational numbers, यहाँ पर मैं integer भी दो देता हूँ, All the integers are also rational numbers, But all the rational numbers are not natural numbers, बच्चो सारे rational numbers, natural numbers हो जरूरी नहीं है, और सिर्फ natural number क्यों, सारे rational number whole number हो, यह भी जरूरी नहीं है, और सिर्फ whole number ही क्यों, सारे rational number integers हो, यह भी जरूरी नहीं है, जैसे कि इसी example को देख लिए, यह जो number है, वो इक rational number है, पर यह natural number, whole number यह integer नहीं है, 1 by 2 ये natural number, whole number या integer नहीं है पर 5000 को देखिए ये natural number भी है, whole number भी है, integer भी है और rational number भी है तो आई होब आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा natural number, whole number, integer और rational number का concept तो चलिए आगे बढ़ते हैं बचो आप बहुत छोटे से थे तब से आप number line पढ़ते वे जरूर आ रहे होगे अब हम इन numbers को जो भी हमने पीछे देखिए हैं उन सभी numbers को हम number line पर represent करके देखिए तो बचो number line क्या होती है number line एक simple सी line ही होती है कुछ ऐसी एक line होती है इसके यहां पर दोनों side arrow बने होते है इसे हम number line बोलते हैं आस तक ठीक है अब हम इस number line पर सबसे पहले natural number को represent करना चाहते है क्या करना चाहते है natural number को natural numbers को हम इस line पर represent करना चाहते है कैसे दिखाएंगे कैसे अब दिखाएंगे कि इस line पर natural numbers है तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक point लेना पड़ेगा, कोई भी point ले लिजे, around center के थोड़ा सा पास में ले लिजे, इसको नाम देजिए कि ये number 1 है, ठीक है, अब इसके right hand side में, याद रखिए right में, right में, equal distance पे, equal distance पे कुछ points बना दीजे, जैसे कि यहाँ से 1 cm की distance पे मैं एक और point बना देता हूँ, फिर इस point से 1 cm की distance पे मैं एक point और बना देता हूँ, यहाँ में लिख देता हूँ, यह 1 cm है, यह भी 1 cm है, यहाँ से 1 cm की distance पे एक और point, यहाँ से 1 cm की distance पे एक और point, इस तरह से मैं points बना देता हूँ, अब यहाँ प जरूरी है बस ठीक है ये तो हो गया number one अब इसके बाद में counting start कर दीजे ये number two ये number three ये number four ये number five number six and so on ये जो arrow है इधर के direction में वो represent कर रहा है कि and so on मलद इसके आगे के सारे numbers पर देखे अब इस arrow की हमें ज़रूरती नहीं है यहां पर तो arrow बनाने की ज़रूरती नहीं क्योंकि smallest number तो one है इसके left में तो कोई numbers आने ही नहीं है इसलम हम इस arrow को यहां से हटा सकते हैं तो यहां पर हमने natural numbers को एक number line पर represent कर दिया है अब यह तो वह natural number की बाद अगर हम whole number को इस number line पर represent करना चाहिए तो कैसे करेंगे देखे whole number को भी natural line पर represent करने के लिए हम बिल्कुल वह करेंगे यहां किया था बगर हमने यहां पर जो हमारी स्टार्टिंग करी थी वह number one से करी थी बस हम यहां पर इस स्टार्टिंग को जिरो से कर देंगे माला सबसे पहरा पॉइंट जो मार्क करेंगे होगा जिरो जो कि इस लाइन के बिल्कुल सेंटर में होगा और इसके बाद राइट हैं साइड में वन सेंटिमीटर के गैप से हम points mark करना चालू करेंगे और फिर यहां पर numbering count कर लिखना चालू करेंगे 0,1,2,3,4,5,6 and so on towards right और सेम बात यहां पर भी है यहां पर left में क्योंकि odd numbers नहीं है इसलिए हम इस line को extend नहीं कर रहे हैं कुछ नहीं लिख रहे हैं जिबकि इस line को यहां पर हम extend करेंगे कि यहां से यह जो numbers है वो infinity तक जाने वाले हैं अब हम integer को number line पर represent करना चाते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे देखिए हमने देखा था integers क्या होते हैं देखिए integers होते हैं सारे whole number और सारे negative number तो whole number को तो हमने देखा कि किस तरीके से number line पर represent किया जाता है अब negative numbers को किस तरी से represent करेंगे देखिए 0 से right hand side में हम move कर रहे हैं तो हमें positive numbers मिल रहे है increasing order में 1,2,3,4,5,6 अब गर हम 0 से left hand side में move करेंगे left में move करें तो हम negative number मिलने लगेंगे 0 के जस्ट पहले negative number कौन सा होगा minus 1 होगा उसके जस्ट पहले कौन सा number होगा minus 2 होगा उसके पहले minus 3 होगा उसके पहले minus 4 होगा and so on यहाँ पे भी धियान रखना यही है कि यह जो gap है वो भी 1 cm का ही होगा मतलब कि यह equal होगा यह जो gap है यह equal होगा इन वाले gaps के ठीक है तो 0 के right hand side में तो हम positive numbers लिखते हैं 0 के left hand side में हम negative numbers को लिखते हैं और क्योंकि यह numbers जो है आगे infinity तक जा रहे हैं numbers आगे infinity तक जा रहे हैं ठीक है तो यह अब representation हो गया है हमारा integers का on number line तो अब यह देखिए कि आप एक और number line draw कर रही है इस number line में हमने देखा कि यह 1 से लेके आगे infinity तक यह तो थे natural number 0 से लेके यह आगे तक यह सब थे whole number और यहां से लेके इस end से लेके इस end तक यह सब थे integers पर अब हम rational number को कैसे represent करेंगे तो बच्चों rational number को number line पर कैसे locate करेंगे देखिए rational number को number line पर locate करना थोड़ा problematic है क्या problems आएंगे उसमें उसको समझने के लिए छोटी से number line draw करते हैं देखिए यह एक इसी number line है ठीक है यहां पर सिर्फ दो numbers हैं इसके लेफ्ट में दो ही numbers है total पांच numbers यहां पर पांच integers यहां पर locate हो रखेंगे अब हम zero से लेके one के बीच में जितने भी rational numbers है उन सब को यहां पर locate करना जाते हैं तो देखिए zero से one के बीच में तो बहुत सरा rational numbers होंगे जैसे कि one by two one by two क्या एक rational number है और zero से one के बीच में आ रहा है ठीक है one by three one by three one by four one by five ऐसे करते करते न जाने कितने सारे यह तो यह rational numbers zero से one के बीच में आ रहा है और उसके बाद में देखिए zero one by ten one by one hundred one by one thousand one by one lakh यह सारे numbers यह सारे numbers यह सारे numbers भी तो zero से one के बीच में आ रहा है और यह सारे rational numbers भी हैं तो zero से लेके one के बीच में इतने सारे numbers को locate करना तो possible ही नहीं है because there are infinite number of rational numbers between 0 and 1. तो 0, 1 के बीच में infinite number of rational numbers है 1 और 2 के बीच में infinite number of rational numbers होगे 0 और minus 1 के बीच में भी होगे minus 1 और minus 2 के बीच में भी होगे तो बचो इतने सारे rational numbers को यहाँ पे number line पे denote करना बहुत मुश्किल है इसलिए हम क्या करते हैं locate 1 by 2 on number line हमें कहा जाता है 1 by 2 को इस number line पे locate करना है तब यह बड़ आसान कहां है उसके लिए तो हमें simply क्या करना है 0 और 1 इन दोनों के बिलकुल बीच में जो जगे है जी बीच का जो point है वही point 1 by 2 होगा क्योंकि 1 by 2 तो बिलकुल half होता है न 0 और 1 का अब ऐसे हम से कहा जाए कि locate 1 by 4 on number line अब 1 by 4 को number line पे कैसे locate करेंगे देखिए 1 by 4 0 और 1 by 2 इन दोनों के बिलकुल बीच में आता है ठीक है तो 0 और 1 by 2 को बिलकुल बीच का point लिजे बहुत scale से measure करके बहुत precisely इसको लिजे और यहाँ आख कर दीजे 1 by 4 अब suppose हमें कहा जाता है कि locate 1 by 8 on number line 1 by 8 को कैसे locate करेंगे देखिए 1 by 8 जो है वो 0 और 1 by 4 के बिलकुल बीच में आएगा 0 और 1 by 4 के बिलकुल बीच में point लिजे और यहाँ पर mark कर दीजे 1 by 8 वैसे अगर हमें कहा जाए कि locate 1 by 1 by 2 on number line हमें 1 by 1 by 2 को number line पर locate करना है तो इसका मतलब क्या हो 1 by 1 by 2 क्या होता है 1 by 1 by 2 क्या होता है 3 by 2 होता है 2 into 1 plus 1 3 by 2 अब 3 by 2 जो है वो 1 और 2 के बिलकुल बीच में आता है ठीक है तो 1 और 2 के जो भी distance है उसके बिलकुल बीच का point लिजे आप तो यह हो गया 3 by 2 या फिर 1 1 by 2 तो बचो कुछ इस तरीके से हमें rational numbers को number line पर locate करना परता है पर अगर हमसे कहा जाए कि सारे numbers को number line पर locate कर दिया जाए तो यह possible नहीं है पर बचो जो अभी हमने तरीका देखा number line पर numbers को locate करने का वो वैसे तो ठीक तरीका है पर जब भड़े complicated number आ जाते हैं जैसे 5 by 3 यह आ जाता है तो ऐसे numbers को उस तरीके से calculation करके हम locate नहीं कर सकते है इ इसके लिए हमें थोड़ा कुछ अलग्ट strategies उसमें लेनी पड़ेगी लेखते हैं क्या करना पड़ेगा इस question को solve करते हैं देखे हमें कहा जा रहा है कि 5 by 3 को number line पर locate करना है तो बचो इसके लिए क्या करना होगा सबसे पहले आप अपनी number line को draw करिये उसके बाद में बिलकु इसनल number है उसका जो numerator है 5 उस integer को आप number line पर locate कर गया है देखे 5 क्योंकि positive है तो वो 0 से right inside में जाएगा इसको 5 को locate करने के लिए हमें यहाँ पे 5 divisions बनाने पड़ेंगे तो बना लेता है 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है 1, 2, 3, 4, 5 और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं 5 यह सब equal distance पह है यह 1 है यह 2 है, यह 3 है, यह 4 और यह 5 है यह काम करने के बाद यह जो बीच के points बनाया थे इनने अड़ादेते हैं ठीक है तो हमने यहाँ पे 0 से लेके एक point locate कर दिया which is 5 अब इसको भी मैं नाम देता हूँ इस point को भी इसको नाम देता है P यह O है यह P है ठीक है अब देके denominator में 5 यह 3 है ठीक है तो 0 से लेके 5 तक जो भी यह measurement है उसके 3 पार्ट करिये, 3 equal part करिये, 1st, 2nd, 3rd, यह 1st part, 2nd part, 3rd part, यह equal नहीं इसको सरी करना पड़ेगा, यह 1st part, 2nd part और यह 3rd part, 1st, 2nd, 3rd, ठीक है अब यह बचो 5 by 3 जो है, वो कहा आएगा, यह वाला जो point है, यह वाला point है, 5 by 3 वाला point, यह को नाम देदेते हैं, A, बच्छों यह वाला point है, यह है हमारा 5 by 2 वाला point, यह को नाम देदेते हैं, B, और यह वाला point,